शहरे बैंगलूर में पहली मरतबा बड़े पैमाने पर सूफी हसनेंडे मनाया जा रहा है शहर की चार बड़ी खानकाउं की जानिब से सूफी हसनेंडे मनाया जा रहा है जीहां दोस्तों बैंगलूर के इंफेंट्री रोड गुलिस्तान शादी महल में 25 अगस्त दो हजार चौबीस बरोज इत्वार शाम चार बजे सूफी हसनेंडे मनाया जा रहा है शहर की चार बड़ी खानकाएं खानकाए तुराबिया खानकाए अस्दकिया चाद्रिया चिश्टिया फकरिया खानकाए मौला अली जीलानी और खानकाए वारसिया के जेर एहतेमाम सूफी हसनेंडे मनाया जा रहा है चन्द दिनों कबल इन खानकाओं की जानिब से बैंगलूर के शिवाजी नगर एलजिन पैलिस में जशन इद गदीर वकुलहिंद मनकबती मुशायरा मुनकद हुआ था एक मरतबा फिर इन चार खानकाओं की जानिब से सुफी हसने इन दे मनाया जा रहा है जिसमें खास तोर पर हज़रत इमाम हसन रजियल्ल अन्हाँ की शख्सियत और उनकी शहादत पर रोश्नी डाली जाएगी साथ ही हजरत इमाम हुसेन रजी आला नहां की शहादत और अहल बैत अतहार का जिक्र भी किया जाएगा इस मौके पर कुल हिंद मनकबती मुशायरा भी मुनाकद किया जाएगा खवातीन के लिए परदे का अलहिदा नजम रहेगा और तमाम शुरका के लिए वसी पैमाने पर लंगर का एहत्माम रहेगा इस मौके पर हजरत स्यद शाम मुहमद जैन अलाबी दिन तुराबी खलीफा गुलाम मुहमद अल्कादरी जीलानी मुस्वी हाफिज स्यद मुहमद अमीन अल्हकादरी और सूफी आरिफ हुसें शावारसी ने मेडिया से खिताब किया और 25 अगस्त 2024 बरोजी इत्वार मुनाकद होने वाली इस तकरीब के सिलसले में जानकारी फराहम की जनूबी हिंद नियुज रिपो क्यों आम सब मिलके खटे असलाम वारेकुम रहमतुल्ह बिस्मिल्लाहुर्रह्मान रहीम आप जानते हैं हमारे मशायखین की तरफ से घजिर-खुम का एक प्रोग्राम ये लिजिन टाकिस में हुआ था और उसी तरीखे से इस मरतबा गुलिस्तान शाजी महल इंफन्ट煮 रोड में सूफी-थहसनाइम डे मनाया जा रहा है जिसमें हदरते इमाम वं हसन अल्हिम स्सीलात वा सलाम की शहादत के बारे में हदरते इमाम हुसियन अल्हिम स्सीलात वा सलाम की चहादत आर चालिसवा और अज़र्ट बीबी जैनब सलामुल्य आलेहा की तारीख है उसमें पेयान की जाएगी और जलसा मुनाखिद किया गया है जिसमें चारों मशाइखिन सिल्सले वारसिया, सिल्सले तुराबिया, सिल्सले मौला अली, खानका मौला अली, खादरिया अल्गीला नी और खानका अस्दकिया, खादरिया, चिश्टिया, नक्षबंदिया, सहरवर्दिया, इसकी तरफ से ये तमाम मशाइखिन की तरफ से प्रोग्राम मौनख़त किया जा रहा है जिसमें चार मशाइखीन और खानका हैं छोड़कर इसमें किसी का अमल दخल नहीं है और इसमें ये तमाम चार मशाइखीन ही दामे दिर में खदमें सुखने और इसमें तमाम मुरेदीन, मुत्किदीन, متوسिलीין और अहल महबसे शर्कत की गुजारिश की जा रही है आज का जो है प्रेस कानफरेंश जो रखी गई है इसलिए कि जो है इससे पहले हमने जो है इद गदीर का एक प्रोग्राम रखे थे और उसी तरह हम जो है 40-45 सालों से हम जो है अपने अपने खानखाहों में मजलिस अरबाइन किया करते थे नगर इस बार हमने सोचा कि जो है चारों खानखाह के लोग मिलकर एक जगे याने जो है सूफी हसनाइन डे के नाम से जलसा जो है मुनाकित किया गया है अलहमदिल्ला जो है गुलिस्तान शादी महल में जो है जलसा जो है चार बज़े शुरू होगा और उसमें जो है मशाइकिन हजरात के तखारीर होंगे और उसके बाद जो है इमाम हसन अले सलम मजलिस अरबाइन और जो है इमाम हसन अले सलम की शहादत के बारे में और इमान हुसाइन लिएसलाम की अरवाइन यानि मजलिस इन्शालला जो है मनखिद होगी उसमें मशायकीन हजराथ के तखारीर भी होंगे और जो है खवातीन के लिए उसका अलग इंतजाम रहेगा और जियाफति आम का इंतजाम भी रहेगा और इस नुजएत का ये पहला जलसा जो हम बाहर करना चाह रहे हैं इन्शालला जो है उसके बाद जो हर साल जो है इन्सूफी हसनाइन डे के नाम से इन्शालला ये मनाते रहेंगे हसन रजिल्ला ताला नहां की क्या तारीख रही है इन्सूफी हसनाइन डे के नाम से बाहरे है सुफ किया है और इमाम हसन की शहादत पर इन्शालला जो है उसमें जो है ताखारीर होंगी और मसल्मानों को ये पेगाम देंगे कि जो है इमाम हसन की भी शहादत हुई है जो मसल्मानों को तक मुस्म्मानों तक पहुंचाना है बिस्मिल्लाइ रहा हुआ हुआ है आलम्दिल्लाइ चार खानकाँ के जानिब से खानका ए अमिन दिन साब का जो सेद अमिन दिन साब है अस्दक साब उनका खानका ए अस्दक ही और वार्सी साब का जो है खानका ए वार्सी और हमरे महबब गुलाम साब का खानका मौला अली खानका और खनका-e-तुराबया, बजमे-तुराबया के जानिब से जो है ये चार छो है खनकों के जानिब से ये हसंडे, सुफी हसनें ले मनाया जा रहा है आलब देल्द आला जैसा के सब लोग जानते है हमारे आरिफ साहब और हमारे गुलाम साहब गुलाम महबुब साहब जो हैं कई साल से कई साल तकरीम गालिबन 14-15 साल से हमारे खानखा में अक्सर जो जलसे होते थे फैजाने हो लिया है जो भी जलसे होते हैं अक्सर हमारे खानखा में आते हर प्रोग्राम में Alhamdulillah आप साथ दी है हर प्रोग्राम में कालिमान कई साहल से हमारे साथ में है हमारी बहुत दिन से यह आपस में सोचती है कि हम सब मिल के एक साथ एकचड़े फ़पने खानगा में तो कर रहा है वारजी सारफ 45 साल से खानगा में कर रहा है हमारे खान कामे 08.8 स. से खान कामे चल रहा है हसले के एक वालिद के दर्थ से भी चल रहाई एक प्रोग्राम अपने अपने खान को किया तक कर ला रहे थे निकिन कई बार हमारे मुलाकाद जब भी बी तो हम लोग ये बात कर रहते कि क्यों नहुं getan मिलके खटे ऐसा एक जलसा जो है जैसे के हाली में यूमे गदीर सब मिलके करें तो अलाम दोला बहुत कामियाब रहा बहुत अच्छा रहा प्रोग्राम पूरे हंदुस्तान में एक अच्छा मेसेज गया लोगों को गदीर क्या बोले तो नहीं मालन था कहने को तो जो है बड़े बड़े कोई दस साल का मुरीद है कोई पंगरा साल का मुरीद है कोई बीस साल का मुरीद है यूमे गदीर मुले तो नहीं मालन था लेकिन अलाम दोला वो इतना चर्चा हुआ वो यूमे गदीर जो जलसा था इतना चर्चा हुआ उसका कि बहुत दूर दूर तक मेसेज पहुंची तो अलम्दल्ला इस बार भी जो है यही सोचकर हम चार खानकों में मिलकर जो है जलसा मुनख़त किये है 25 जो है आगस्ट को बारोज इत्वार इन्फैंट्री रोड में गुलिस्तान शादी माहल में चार बज़े से प्रोग्राम शुरू होगा इन्शालला जिसके अंदर जो है मशाइखा और उम्मा उल्मा का बयान रहेगा और इन्शालला जो है कुल हिंद मनकबती मुशारा होगा मनकबती यहाँ इन्फैंट्री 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 इन्फै कुछ लोगों से मश्वरा हो गया है कुछ लोगों से और मश्वरा करना है बिल्खुस मौतसर में दो चार नाम बताना चाहता हूँ मुनिर रहमत जामी साब बिंगलूर से रहेंगे और जो है अनहार सौदी साब रहेंगे जनब अनहार सौदी साब शेख अभीब रहेंगे ब 25 तारिख बरोज इत्वार अगस्ट जिसमें लंगार का इंतजाम रहेगा और खवातिन के लिए अलग सिटिंग अरेज्मेंट रहेगा और इंशालला आप लोग जो भी आशे खाने अले बैत हैं सब को खुले आम दावत है आ सकते हैं बिस्मिल्ला रह्मान ररहीम कुल्ला सलकुम अले ही अजरन इल्ल्ल मुध्दता फिल्खुर्बा कुरान पाकी आयत मसल्मान है कुरान पर रिमान है और र्कना भी चाईए और नहीं रखे तो अम उर्तब हो जाएगा कुरान का हुकम है, कि खुल्ला असलकुम आले ही, अजरन इलल मुद्दत फिल खुर्बा, कह दीजे, हुम्हमद मुस्तिफा, अगर आप अजरِ रिसालत कुछ मांगना चाहते हो, तो सिर्फ और सिर्फ आपके खराबद्दारों की मुद्दत मांगे, ये खुरान का हुकम है और सारे मुसल्मानों पर ये लाजम है कि हम लोगों को अगर मुद्दत रसूल देना है जो सरकार अग्वालम बताया गया कि अगर उनकी अजरे रिसालत देना है वो मुद्दत एहल बैत है अब यहां पर ये जो प्रोग्राम है ना ये नाया परोग्राम है ना ये पुराना परोग्राम है ये खुरान के तहट में कर रहे है खुरान के अंदर अल्लह में हुकम दिया है अजर रिसालत देना है और क्या देना है खराबतदारों की मुद्दत रसूल से पूछा गया है खराबतदार कौन है तो अल्ला के रसूल में हदीस शरीफ है अली, फातिमा, हसन, हुसाइन, अलहमस्सलाम मेरे खराबतदार हैं इन से आप मवद्दत कीजिए मवद्दत का मतलब है इनकी महब्द, खुशी में खुशी, उनके गम में गम इनके दोस्तों से प्यार, इनके दोस्तों से, इनके दुश्मनों से नफरत ये अगर करेंगे तो ये मवद्दते रसूल होगा, अजर रिसालत होगा ये अजर रिसालत का प्रोग्राम है ये रसूल सल्ले लाह लिएसलम ने खुद किया है जब भी रसुल अपने मिंबर पर चड़ते हस्न हुसाइन को साथ में चड़ाते और उनकी तारीफ करते कर्बला बयान करते इमाम हसन की शहादत बयान करते इमाम हुसाइन अलेहसलाम की शहादत बयान करते एक च्छोटी हजीस है जब भी इमाम हसन को देखते है सरकार दो आलम गला चूमते और रो पड़ते है तक पूछा रहा या रसुल्ला आप क्यूं रोते है तो कहा मेरे उम्मत में ऐसे कुछ गद्दार बागी जहन्मी लोग होंगे जो मेरे हसन को जहर देकर शहीद करेंगे रसुल्ला ने रोकर और ये बयान करकर दिखाया कि हम एहल सुन्त रसूल के तरीखे पर है ये एहल सुन्त जो सूफिया एक्राम है इमाम हसन की भी शहादत और इमाम हुसाइन की भी शहादत ये करकर लोगों को ये मेसेज देना चाहते हैं ये असली सुनी है ये असली सुन को आगस्ट 25 तारिख को इंशालला बेरोज अच्छ ए इत्वार चार बजे गुलिस्तां शाहदे महल में सारे शूफिया इकराम के साथ में हम चार खान्खावाले हमारे अमीन ازدخ صاحب کی ازدخی خانخواہ وارسی صاحب کی وارسی خانخواہ ترابی صاحب کی اور ہماری خانخواہ مل کر ये چاروں نے مل کر ये की प्रोग्राम नहीं गदीर का है उससे पहले हमने टॉम हल में एक प्रोग्राम किया था वो भी सिर्फ मशायख एक्राम का प्रोग्राम था किसी इदारे का किसी मूमेंट का किसी का इसके अंदर दखल नहीं जो भी हम लोग मशायख करते हैं वो सिर्फ हम मशायखी करते हैं दूसरों का कोई भी इसके अंदर दखल नहीं और ये भी प्रोग्राम सिर्फ हम चार खानخواہ वालों मिले हैं किये हैं यह नहीं कि हम चार खानखा मिल गए तो दूसरे नहीं करना आप भी अपने प्रोग्राम करो इंशालला हम उस प्रोग्राम में आएंगे और जो रसूल सलिल्लाह लिए सलम का जो पैगाम है तबलीग है वो तबलीग को पहला रहे हैं ताकि उम्मत में महबत रसूल जागे क्योंकि आज कल ऐसे हो गया कि जो असल में जो खुरान का नस है वो महबत एहल बैद पर है हम को फर्ज जैसा नमाज है इसी तरह मुबत एहल बैद हम पर फर्ज है जो चीज़ फर्स है वो छुपा रहे हैं जो हम पर नफिल है जो हम पर लागू नहीं है वो चीज़ के पर हम थोप रहे हैं लोग थोप रहे हैं ये लोगों को शौर पैदा करना है कि जैसा इमाम हुस् disparities हम महबत करते हैं हसं से भी महबत करते हैं कि शहादت की तारिय अटाई सफर है मगर हम लोग भुसी की दिन इमाम हसन का भी जो वाकिया शहीद किस ने किया क्यों किया कैसे किया ये भी शउर रखना चाहिये क्योंके सरकार दौालम ने कहा कि हसन मुझ से है और मैं हसन से हूँ हुसैन मुझ से है मैं हुसैन से हूँ चाहे हसन हो चाहे हुसैन वो रसूल सलिए लिए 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 गोश्त है उनका खून है उनका नूर है उनका नफस है ये असल में हसनु हुसाइन की शाहदत नहीं ये रसूलिल्ला की शाहदत हम लोग मना कर उन से हम नजदी की रिश्टी वारी दोरना चाहते हैं और लोगों में ये महबब अगर हुसाइन से करें, हसन से करें वही आकर असली इसलाफ है अमन का, आफियत का इसके अंदर अगर देखें तो इमाम हुसेन में सर दिया इमाम हुसेन के पास करामतें थी सब कुछ रहने के बावजूद भी उन्हें अपने आप को शहीद करवा दिया उम्मत की बखा के लिए और दिखा दिया कि इस उम्मत में ऐसे भी लोग हैं जो जल्म करते हैं और जो बागी हैं उनका परदा फाश करकर इमाम हसन ने दिखाया वही काम हम कोशिश करें ताके दिखाया कि इसलाम में मुनाफिक भी हैं मुर्तद भी हैं और खारिज भी हैं और नास भी भी हैं जो अहल सुन्त का लिबादा ओड़े हुए हमारे में घुसे हैं और घुसकर इन चीज़ों को खतम करना चाहते हैं ताके ये इसरालियत और ये जो मुनाफिकत ज्यादा बढ़ जाए और हम दीन से दूर हो जाए ये इसका मकसद है